Welcome to my channel Chef Diva. मेरे चैनल को subscribe करिए और bell icon को प्रेस करना ना भूलिएगा ताकि मेरी कोई भी लेटेस्ट वीडियो आपसे मिस ना हो। और हाँ, अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर करिएगा।
हेलो एवरीवन, आज हम लोग बनाने जा रहे हैं bread caramel pudding. ये एक dessert recipe है और ये बहुत अच्छी बनती है। आप बस मेरे बताए हुए रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करिएगा और फिर देखिएगा आपकी ये स्वीट डिश कितनी अच्छी बनती है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले टेन bread slices चाहिए। ये white bread है और इसकी हमने कॉर्नर्स को काट लिया है। आप इसमें white bread ही लीजिएगा। फिर हमने यहाँ पे vanilla essence लिया है, वन टीस्पून है ये। ये इलायची पाउडर लिया है वन फोर टीस्पून। फिर हमने melted butter लिया है, ये two tablespoon melted butter है। टू eggs लिए हैं जो कि रूम टेम्परेचर पे है। ये हमने हाफ कप पाउडर्ड शुगर लिया है और फिर हमने ये सिक्स टेबल स्पून शुगर ली है जो कि caramel बनाने में हम यूज़ करेंगे। और ये हमने one and half cups milk लिया है जो कि हमने बॉईल करके इसको रूम टेम्परेचर पे रख लिया है। तो चलिए अब हम देखते हैं कि हमें क्या करना है सबसे पहले। तो इधर हमने एक ग्राइंडिंग जार ले लिया है और इधर हम अपने bread के स्लाइसेस को स्मॉल पीसेस करके इसमें डाल देंगे और इसको ग्राइंड करके इसका पाउडर बना लेंगे। ये देखिए हमने सब ऐसे करके इसको ग्राइंड कर लिया है और इसका पाउडर बना लिया है। अब हम इसको एक डिश में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। ये देखिए ये बहुत अच्छे से इसका पाउडर बन गया है। चलें अब हम इसको साइड में रख के नेक्स्ट स्टेप पे चलते हैं। अब हमने एक डिश ले लिया है और अभी हमको सबसे पहले अपने eggs बीट करना है। ये दोनों eggs हमने डाल दिया और अब एक हैंड विस्क से हम इसको विस्क कर लेंगे अच्छे से। ये हमने एक विस्क लिया है और इसको अच्छे से बीट कर लेते हैं। ये देखिए अब ये अच्छे से मिक्स हो गया है इसमें। तो अब हम इसमें अपनी जो पिसी हुई शक्कर थी वो डाल देते हैं। तो ये हमने अपनी ग्राइंडेड शुगर डाल दी है। साथ ही में हम आ, ये जो हमारा melted butter था वो डाल देंगे। इलायची पाउडर डालेंगे इसके अंदर और हम vanilla essence डालेंगे साथ ही में। ये हमने vanilla essence डाल दिया और चलें अब फिर से इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं।
इसको अच्छे से मिक्स कर लिया हम लोग ने। अब हमें इसमें अपना one and half cup milk डालना है, जो कि हमने बॉईल करके रख लिया था रूम टेम्परेचर पे। ये देखिए, हमने इसमें दोनों कप्स मिल्क डाल दिए, वन एंड हाफ कप, और इसको फिर से हमें बीट कर लेना है। इसको अच्छे से मिला दिया हम लोग ने। अब हमें इसमें अपनी पाउडर्ड bread डालनी है, जिसको हमने ग्राइंड करके पाउडर बनाया था, ये हमने वो डाल दिया है। और एक बार फिर से हमें इसको अच्छे से मिला लेना है। तो इसको हम अच्छे से मिला लेते हैं। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा तो फिर हम इसको एट टू टेन मिनट्स रेस्टिंग के लिए रख देंगे। ये देखिए, ये अच्छे से मिक्स हो गया है। और अब हम अपने शुगर कैरमलाइज करने का प्रोसेस स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमने सिक्स टेबल स्पून शुगर ले ली है, उसके साथ थ्री टेबल स्पून वाटर डाला है एक पैन में, और गैस की फ्लेम ऑफ है अभी, और इसको हमें बहुत अच्छे से मिक्स करना है। वन मिनट के लिए मिक्स करेंगे और उसके बाद हम लोग गैस की फ्लेम ऑन कर देंगे। ये देखिए, अब हमने गैस की फ्लेम ऑन कर दी है और अब हमें इसे कंटिन्यूस चलाना है। जब हम शुगर कैरमलाइज करते हैं तो हमें इसे कंटिन्यूस चलाना पड़ता है, क्योंकि शुगर फिर बहुत जल्दी कैरमलाइज हो जाती है और अक्सर जल जाती है, तो इसलिए हमें इसे कंटिन्यूस चलाना पड़ता है। हमें एक अच्छा लाइट गोल्डन कलर चाहिए इसके लिए, तो जब तक कि वो नहीं आता है तब तक कि हमें इसे अच्छे से स्टिर करना है। इसे बहुत ही केयरफुली करिएगा। अब देखिए, इसमें बॉईल आने लगा है। जैसे ही बॉईल आएगा इसमें फ़ौरन ही कलर चेंज होने लगता है। ये देखिए, ये कलर चेंज होने लगा है, ये कलर चेंज हो गया है। एक मोल्ड में ट्रांसफ़र कर देंगे जिसमें हमें अपनी pudding सेट करनी है। ये देखिए, हमने इसको अच्छे से सेट कर लिया है caramel को। ये हमने एट इंच का मोल्ड लिया है और हमने इसको ग्रीस नहीं किया है, हमने डायरेक्टली इसमें अपनी caramel डाल दिया है और ये अच्छे से सेट हो गई है इसमें। ये देखिए, हमने अपना पूरा मिक्सचर इसमें ट्रांसफ़र कर लिया है और अब हमें इसको प्री हीटेड अवन में 180 डिग्री पे 30 मिनट्स के लगा देना है। जो हमारा माइक्रोवेव अवन था उसे हमने 10 मिनट्स के लिए 180 डिग्री प्री हीट कर लिया था।
तो चलिए हम इसको रख लेते हैं। ये हमने देखिए लगा दिया है थर्टी मिनट्स के लिए। थर्टी मिनट्स के बाद हमारी ये डिश रेडी है। टाइम है अब इसको निकालने का बाहर। और आप नोटिस करें, ये हमारा देखिए बैटर थोड़ा राइज भी हो गया है। ये अब हम जैसे बाहर निकालेंगे, इसको रखेंगे, ये धीरे धीरे ये फ्लैट हो जाता है। इसमें भी अगर आप नोटिस कर पा रहे हैं तो देखिए जो हमारा फूल गया था, राइस हो गया था, वो जैसे हमने बाहर निकाला अपना मोल्ड, वैसे ही देखिए ये धीरे धीरे नीचे आने लगा। ये बिल्कुल फ्लैट हो जाता है और उतना ही ये सॉफ्ट भी रहता है। अब हम एक टूथपिक ले लेते हैं और टूथपिक से चेक करते हैं। ये देखिए, टूथपिक से भी बिल्कुल क्लीन निकला है तो इसका मतलब हमारा बिल्कुल परफेक्टली बेक हुआ है। चलिए अब हम इसको डीमोल्ड कर लेते हैं। उसके लिए एक नाइफ लेंगे हम और इसके कॉर्नर्स पे अच्छे से मार्क्स लगा देंगे ताकि निकालने में हमें आसानी होगी। अब हम एक प्लेट ले लेंगे और इसके ऊपर रखेंगे और इसको बहुत केयरफुली धीरे से पलट देंगे। ये हमने पलट दिया है। अब टू थ्री टाइम्स हम इसको अच्छे से टैप करेंगे ताकि निकलने में आसानी हो। अब धीरे से इसको हम लोग निकाल लेंगे। हमारी bread caramel pudding बिल्कुल अच्छे से बेक्ड हुई है। इसके कॉर्नर्स, मिडल सब बहुत अच्छे से बेक हुआ है। ये जितनी अच्छी दिख रही है उतनी अच्छी टेस्ट में भी लगती है। इसको आप फ़ौरन ही कट करके सर्व कर सकते हैं या आप इसको रेफ्रिजरेट भी कर सकते हैं फॉर अबाउट थर्टी मिनट्स और फिर आप सर्व करिए। जैसी आपकी मर्ज़ी, आप वैसे इसको सर्व करें। अब क्योंकि हमें अपने बच्चों को देना है ये तो हमें तो थोड़ा ये कलरफुल बनाना है। तो ये देखिए, हमने इसको कलरफुल pudding बना ली है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिए और इसका लुत्फ़ उठाइए। मेरी इस रेसिपी को लाइक करिए और कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। Thank you.